Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आज हम बात करेंगे bitcoin के बारे में, मार्केट के किंग के बारे में। और बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सबके जो है आ रहे थे bitcoin को लेके कि bitcoin 35 से लेके चालीस हज़ार डॉलर जो है यहाँ पे अगले दो महीने में अचीव कर सकता है। क्या इस साल के एंड तक bitcoin को हम 35-40 तक देख सकते हैं? मींस नए साल की स्टार्टिंग में bitcoin 35-40 पे पहुंच सकता है या नहीं पहुंच सकता? आज इसके बारे में डिस्कस करेंगे कि थर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर bitcoin का लेवल कब तक हमको दिख सकता है और दिखने के लिए क्या चीज़ें यहाँ पे होना ज़रूरी है। ठीक है, कुछ फैक्टर जो यहाँ पे मार्केट को इस 2022 के अंदर काफ़ी इम्पेक्ट किया है, उनका कम होना बहुत ज़रूरी है। हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। देखो, टेक्निकल एनालिसिस बहुत ज़रूरी होता है। टेक्निकल्स ठीक है, अपनी जगह है, लेकिन न्यूज़ आज के टाइम में जो मार्केट को इम्पैक्ट कर रही है, जो bitcoin को इम्पैक्ट कर रही है, क्योंकि देखो मार्केट का किंग है bitcoin, ये चलना शुरू हो गया तो मार्केट चलना शुरू हो जाएगा। bitcoin के एक बड़े-बड़े कदम उठने शुरू हो गए तो मार्केट अपने आप उठना शुरू हो जाएगा, क्योंकि bitcoin ही अभी अब आप देखो स्ट्रगल कर रहा है यहाँ पे उन्नीस हज़ार से लेके बीस हज़ार, उन्नीस बीस कर रहा है काफ़ी टाइम से। और एक जो रेंज बनी हुई है ना वो अठारह से लेके पच्चीस तक की, पच्चीस हज़ार डॉलर जब से हमने देखा है bitcoin का तब से हम नीचे ही चल रहे हैं, है ना। अगस्त की बात, I think अगस्त में हमको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर bitcoin ने दिखाया, तो वहीं से नीचे चल रहे हैं। और पिछले तीन चार महीने से भी अगर हम सिचुएशन देखें, जब से सत्रह हज़ार पाँच सौ का लो लगाया bitcoin ने, मार्केट मूव कर रहा है, bitcoin मूव कर रहा है, सिर्फ सत्रह से पच्चीस तक ही लेवल मूव कर रहे हैं, उसी के बीच में हम टिके हुए हैं, पच्चीस से आगे नहीं बढ़े, सत्रह से नीचे नहीं गए। तो हो क्या रहा है मार्केट के अंदर? पिछले तीन चार महीने से मार्केट यहीं पे क्यों अटकी हुई है, क्या रीज़न है? आपको पता है मार्केट का बियर रन चल रहा है, करेक्शन हम ऑलरेडी देख चुके हैं, क्रैश देख चुके हैं, इतना बड़ा क्रैश देख चुके हैं, है ना। पहले bitcoin धीरे धीरे फिफ्टी से थर्टी फाइव, थर्टी टू पे आया, थर्टी वन पे ट्रेड किया, थर्टी पे ट्रेड किया काफ़ी टाइम। उसके बाद मार्केट और फिसला, सीधा आ गया सत्रह हज़ार डॉलर पे। तो कितने बड़े बड़े क्रैश दिखाए bitcoin ने, सत्तर हज़ार डॉलर से सत्रह हज़ार, बहुत बड़ा गैप है ये। तो एक साइकिल है, बियर रन साइकिल चल रही है, लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट क्या किया इस साल मार्केट को ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर? आप देखो इस साल जो रहा है ना वो इन्फ्लेशन का ईयर रहा है, अभी तक इंटरेस्ट रेट का ईयर रहा है। और ये जो डॉलर आप देख रहे हो इतना यहाँ पे पीक पे चल रहा है, अपनी डॉलर जो है इतना स्ट्रांग हो चुका है। तो जब तक ये जो कंडीशंस चल रही हैं, देखो वर्ल्ड वाइड जो कंडीशन है वो भी अच्छी नहीं है, लेकिन जब तक ये चीज़ें बढ़ रही हैं तब तक मार्केट के लिए अच्छा नहीं है। इन्फ्लेशन, महंगाई का बढ़ना अच्छा नहीं है, इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो इंटरेस्ट रेट ऑटोमेटिकली बढ़ेंगे, है ना। ये चीज़ हम देख रहे हैं, सीपीआई डेटा जब जब आ रहा है बढ़ के आ रहा है। अभी देखो 8.2% आया तो मार्केट ने संभाल लिया। अगर और नंबर बढ़ के आता तो डेफिनेटली 17,000 से नीचे हम bitcoin को देख सकते थे, अगर ये 8.3 या 8.5 आ जाता तो। इतने से परसेंट से आप देखो, इतने कम नंबर से भी कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ रहा है crypto market पे। थोड़ा सा बढ़ रहा है तो कितना इंपैक्ट पड़ रहा है मार्केट पे, मार्केट क्रैश हो रहा है। अगर यहाँ पे थोड़ा सा ही धीरे धीरे घटना शुरू हो जाए, नंबर नीचे आना शुरू हो जाए, तो आप खुद सोच सकते हो कि मार्केट के लिए जंप लगने भी शुरू हो जाएंगे, bitcoin के लिए जंप लगना भी शुरू हो जाएगा। सीपीआई डेटा जो इन्फ्लेशन आ रहा है, जो इस टाइम पे पीक पे चल रहा है, इन्फ्लेशन डेटा इस टाइम पे पीक पे चल रहा है। 2022 जो ईयर है वो इन सब चीज़ों का ईयर रहा है, इन्फ्लेशन, इंटरेस्ट रेट और यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो डॉलर का D X Y, dollar index, ये भी इतना ऊपर चल रहा है इस टाइम पे पीक पे। तो इस साल ना ये चीज़ें बढ़ रही हैं और मार्केट के लेवल्स वहीं के वहीं स्टेबल हैं, मार्केट्स नीचे आ रहे हैं। जब ये चीज़ें नीचे जाना शुरू हो जाएंगी तो मार्केट उठना शुरू हो जाएंगी। सिंपल सा लॉजिक है, सिंपल सी चीज़ें हैं। और वर्ल्ड वाइड तो आप देख ही रहे हो बहुत सारी ऐसी चीज़ें चल रही हैं। रिसेशन की भी आहट यहाँ पे दिख रही है, कोई कह रहा है रिसेशन आ चुका है, कोई कह रहा है 2023 में आएगा। अब ये टाइम बताएगा रिसेशन आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, वो भी कह चुके हैं उनको नहीं लगता कि अभी रिसेशन में अमेरिका आया है या रिसेशन की आहट उनको दिख रही है। ये खुद जो बाइडन ने कहा है, यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने कहा है। तो रिसेशन बाद की बात है, आएगा तो अच्छी बात नहीं है मार्केट के लिए, लेकिन जब तक आहट, देखो बहुत सारे एनालिस्ट कह रहे हैं आ चुका है, बहुत सारे कह रहे हैं नहीं आया, तो टाइम बताएगा रिसेशन का तो। लेकिन अभी इन सब चीज़ों का कम होना ज़रूरी है। जो पीक पे चल रही है ना अपनी, जो ये चीज़ें इम्पैक्ट कर रही हैं मार्केट को, मार्केट थोड़ा सा संभलता है, 20,000 पे bitcoin जाता है आप देखो तो सीधा क्या होता है, ये चीज़ें आती हैं, फिर से डेट आ जाती है सीपीआई डेटा की और यहाँ पे नंबर फिर से बढ़ के आता है। इसलिए अगले दो महीने नवंबर के जो भी डेटा आने वाले हैं, सीपीआई डेटा हर महीने जो भी आता है, वो नंबर आगे से कम आना शुरू हो जाएं, क्योंकि पीक ऑलरेडी लग चुका है, बहुत इन्फ्लेशन बढ़ चुका है। अगर घटना शुरू हो जाता है, कम होना शुरू हो जाता है, तो bitcoin को हम देख सकते हैं नवंबर दिसंबर में तो पॉसिबिलिटी शायद आपको bitcoin की दिखें कि चालीस हज़ार bitcoin टच कर ले, ठीक है, लेकिन तीस हज़ार की रेंज लेके चल सकते हैं 2023 तक भी स्टार्टिंग में, ठीक है। अगर ये सारी चीज़ें इम्पैक्ट करना बंद कर दें मार्केट को और टेक्निकल्स फिर अपने आप काम करने लग जाते हैं यार, जब ये चीज़ें इम्पैक्ट नहीं करेंगी ना फिर टेक्निकल्स अपने आप हो जाते हैं। तो यही चीज़ें हैं जो इम्पैक्ट कर रही हैं मार्केट को।
ठीक है। तो तीस हज़ार का टारगेट लेके चलेंगे पहले, चालीस हज़ार अभी दूर है, ठीक है। पहले पच्चीस हज़ार को ब्रेक करना ज़रूरी है, पच्चीस हज़ार को ब्रेक नहीं कर पाया था पिछली बार, अगर आप देखो वहाँ से रिजेक्शन मिला और नीचे आया प्राइस। तो ब्रेक करना और होल्ड करना ज़रूरी है, तभी थर्टी थाउजेंड डॉलर का जो लेवल है हम देख पाएंगे। और ये चीज़ें तभी हो सकती हैं जब ये चीज़ें इम्पेक्ट करना बंद कर दें, कम कर दें मार्केट को, तभी मार्केट अच्छा चल सकता है। तो कोशिश यही है आगे से जो नंबर आए वो कम आने चाहिए, है ना, तभी मार्केट अच्छा परफॉर्म कर सकता है। रही बात bitcoin की तीस चालीस हज़ार की, तो 2023 का अब आपको वेट करना ही पड़ेगा। दो महीने हैं इस साल के, दो ढाई महीने जो भी हैं, वेट आपको नए साल का ही करना पड़ेगा, क्योंकि 2022 ईयर में इन सब चीज़ों ने बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डाला है मार्केट के ऊपर। यही कुछ चीज़ें थी bitcoin को लेके। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। वीडियो अगर पसंद आया लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आगे जो अपडेट रहेंगी आपको मिलती रहेंगी। किसी भी crypto में इन्वेस्ट करने से पहले अपनी रिसर्च ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।